स्वावत है आप सभी का हमार उत्तर प्रदेश में आपके साथ मैं हूँ पीटी बिश्ट और इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता दें पैसे के लेंदेन को लेकर एक दुकांदार की फीट फीट कर हत्या कर दी गई है फिल्हाल पुलिस ने आरूपी छेकेदार को ख्यान पुलिस ने अध्या कर दी गई है अग्यात बत्माशों ने शिक्षक को गोली मारी है सुजान शहर से मचली शहर जा रही ते शिक्षक जब उन्हें गोली मारी गई बेलवार कॉलेजक के पास हत्यकान को अंजाम दिया गया मचली शहर में तेनाते शिक्षक ठाना सुजान गंज पिए घठना है जहां पर अग्यात लोगों ने एक शिक्षक को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया है और इससे घठना की बाद से बदमाशो का कहीं कोई पता नहीं है और खबर साहरेंपूर से है जहां होटेल मालिक और नौकर की हत्या का मामला सामने आये तो उसके बाद गुसाए व्यापारियों ने जाम लगा दिया है और मामले में आरोप्टियों की गिरफतारी की मांग की हला कि एक आरोपी सिपाही कपल मलिक और डिया जी ने बरखास कर दिया है यह पूरा मामला क्या था आपको बताएं दरस लेहा कुछ सिपाही लोग यहां कुछ पुलिस के कर्मी खाना खाने बैठे थे एक होटेल में शेरे पंजाब धाबा जिसका नाम था जब होटेल मालिक ने यहां पर बिल मांगा तो यहां वो साय सिपाही ने होटेल मालिक और उसके कर्मीचारी को गोली माग दी थी इसके बाद से आरोपी जो मुख्य था वो तो गिरफ में आ गया लेकि बाकी साथी फ़रार है और इसी बात को लेकर लोगों में गुश्य आमका कहना है कि जल्द से जल्द आरोपी को पकड़ा जाए सहरनपुर में संसनी यूपी पुलिस फिर हुई दागतार सिपाही पर लगा हत्याकारों खाने का बिल मांगने पर की फाइरिंग होटल मालक और कर्मचारी को उतारा मौत के खार पैसा मांगने पर कोली मारती है सहरनपुर फुलिस रात के अंधिरे में उब्रा लोगों का हुजूँ और फुलिस की मॉजूनकी तस्वीरे सहरनपुर की है जहाँ यूपी पुलिस के एक सिपाही ने फोटल मालेक और कर्ण चारी की खोली मार कर हत्या कर दोनों का कसूर सिर्फ इतना था कि उन्होंने पुलिस वाले से खाने का बिल मांग लिया था हत्या की वारदात को अज्जाब देने के बाद आरोपी सिपाही हवा में तावर तोर फारिक करते हुए फागने की कोशिश कर रहा था लेकिन मौकाए वारदात पर मौझूद लोगों ने उसे दबोच लिया तोरे हत्याकार्ट की जादकारी मिलने पर डी आईजी और एसपी सिटी पुलिस बल के साथ मौके पर पहुँचे और आरोपी के खिलाफ कड़ी काणूनिक कार्रवाई करने का दावा किया दबल मौडर की वारदात साहरत पूर रेलवे स्टेशन के पास मौझूद शेरे पंचाब होटल में हुई लोगों का दावा है किस सिपाही ने जब फाइरिंग की उस वक्त एक S.I. समें कुछ और पोलिस कर्मी भी होटल में मौझूद थे लेकिन आरोपी को पकड़ने की बजाए तमाश भीन बने रहे हलाकि लोगों ने आरोपी को दबोच लिया लेकिन बड़ा सवाल इस बात का है कि क्या अपने ही विभाग के सिपाही के खिलाब पुलिस सही ठंक से कार्रवाई करें या फिर महस दिखावा कर मामला रफा दफा कर दिया जाएगा सवाल इस बात का भी है कि जब रक्षक ही भक्षक बच जाएंगे तो जन्ता की सुरक्षक कैसे होगी बंकच बालिया, सहरत्पूर, समाचार प्लस और खबर इस वक्ता आजमगर से आरी जहाँ जमीन विवाद में वकीर और पुलिस कर्मियों के बीच में झढ़ा पोई है ने शहर के कई रास्ते चाम कर दिये हैं और अपने उससे का इधल करते हैं दोशी पुलिस कर्मियों के खिलाब कारवाई की यहां पर मांगी है वकीलों की गुस्टे को देखते हैं खिला हाल यहां पर पुलिस वाल को तैनाथ कर दिया किया है पाकिस्तान के पूर्व राश्ट्रपती परवेज मुशरफ ने मंगलवार को वो सारी बातें खुल कर कुबूल कर ली जिन पर आज तकी पाकिस्तान परदा डालता रहा था मुशरफ ने कुबूल किया कि आतंक बाद पाकिस्तान की पैदाईश है मुशर्फ यही नहीं रुके उन्होंने ये भी कुबूर किया कि कश्मीर में आतंकी भी पाकिस्तान नहीं ही बेजे थे और इस सारी बातें पाकिस्तानी नीज चैनल दुनिया टीवी को जी इंटिव्यू में कही है इस इंटिव्यू में मुशर्फ ने कहा कि माहौल 1989 से बदला हुआ था हम मुझाहिदीनी लेकर आये थे पूरी दुनिया से सोवियत यूनियन से लड़ने के लिए तालिबान को हमने ही ट्रेंड किया था पाकिस्तान ने उनको हीरो डिस्टेप्शन दिया मुझाहिदीनों कि ये हमने ट्रेनिंग के लिए फिर से भेजा इसके बाद लशकरे तैबा वगेरा बना वो हमारे हीरो थे वो कश्मीर में जान पर खेल कर लड़ रहे थे अब माहौल बदल गया है रिलिजियस मिलिटेंसी अब चारिडिजम में तबतील हो गई है अब निगेटिव हो गया है अब हम खुद विक्तिम हो गए है 1979 से बहुत तबदील होता चला रहा है एक रिलिजिस मिलिटेंसी हमने पाकिस्तान के हक में यहां इंट्रड्यूज की सोविट्स को निकालने के लिए हम मुजाइदीन लाए पूरी दुनिया से हमने तालिबान को ट्रें किया उन्हें वेपन्स दी और उनको अंदर बेजा वो हमारी हीरो थे यह जो हक्कानी है हीरो है हमारा जी टीस का हीरो है तो सामा बिन लाडन हमारा हीरो था C.I.A. का भी था जायद यह ज़ौहिरी हमारा हीरो था तो महौल अलग था, अब महौल तब्दील हो गया, अब वो हीरो जो है वो विलिन बन गया, अब आप 90's को ने कश्मीर की अब आपके हाफिस सहीर बगार की बात कर रहे हैं, देखें वहाँ एक freedom struggle स्टार्ट भी कश्मीर में, 1990 में शुरू होई, वो उनको मारा गया, बुरी त support में थे, कि ये मुझाइदीन हैं जो इंडियन आर्मी से लड़ेंगे अपने हकूग के लिए, यहां फिर ये लशकरे तयबा वगएरा बनी, बहुत सी, दस बारा और भी बनी, वो हमारे हीरो थे जी, वो इनको अपने भाईयों को बेहनों को कश्मीर में अपनी जान के नाओ, इसी लिए मैं कहता हूँ, इसको पूरे को समझना चाहिए, ये कि आज ये विलन है तो हुझे इनको मारो पकड़ेंगे, नहीं तो इसलिए मैं कहरा हूँ नाओ, जो है क्योंकि ये टेरिरिज्म, ये कनवर्ट हो गया है, टेरिरिज्म में, ये रिलिजिस लोग मलवस हो गया है, तो इसलिए ये नेगेटिव हो गया, तो इस वक्त इनको बिलकुल कन्ट्रोल करना चाहिए, और बंद करना चाहिए, क्यूंकि हम खुद एफेक्ट ने हम खुद विक्टिम हैं इनके, तो आप कह रहे हैं कि हाफिस साइद को और लक्वी को बंद करन पाकिस्तान के पूरो राश्रुपती के इंट्रिवीव पर कई नेताओं ने अपनी प्रतिक्रियाई दी हैं, सुनाते हैं आपको. हमें चाहिए कि हम और सबूत एक अठा करें कि वाकिस्तान ने आजाद कश्मीर की रडाई में उसी रास्ते में उन्होंने आतंगवाद को भारत में पंपाया है, भेजा है. अगर ये बात इसकी तस्दीक हो जाती है, तो इसको हमें बहुत ही गंभिरता के साथ देना चाहिए, और साथ ही साथ इसको इंटरनाशनल प्लाटफॉर्म पर भी खड़ा करना चाहिए इस मामले को, के साथ देखे, आतंगवाद के फैलाने का एड्मिशन अगर आता है पा मुशर्फ साथ कोई मामली आदमी नहीं है, पाकिस्तान के प्रिजिडेंट रहे हैं और उनकी इस बात को नजर अंदाज नहीं किया जा सकता हमारी सरकार को चाहिए कि मुशर्फ साथ के इस बयान को लेकर यूनाइटे नेशन जाए और पाकिस्तान को बे नकाब करे और पा रासपती पुसारफ जी सिर्फ रासपती नहीं रहें बलकि सेना के जनरल भी रहें और वहां सेना क्या करती ही ये सबको मौलूम है उनकी ये स्यूकरूट की पाकिस्तान में ट्रेनिंग दी जाती है, सिखाया जाता है, उन्हें पढ़ाया जाता है, क्या किया जा करना है, य आतंक वाधियों को ठेंड करके भेजा जाता है आतंक वाध फैलाने के लिए हंदुस्तान की धरदी पर रास्वतीर पर इसको पुरी मजबूती के साथ उठाया जाना चाहिए यूपी सरकाने NCTE से शिक्षा मित्रों के लिए TET की अनिवारिता से छूट के अनुमती मांगी थी तो मंगलवार को NCTE ने तीन पर्णों में जवाब दिया है जिसे सरसरी तोर पर देखा जाए NCTE की चिट्धी में सिक्षा मित्रों के लिए कुछ भी नहीं सिक्षा मित्रों का संकट जस का तस राष्ट्रिया अध्यापक्त सिक्षा परिशद ने साफ कर दिया कि उत्तर प्रदेश में TET से जूट उन्हीं सिक्षकों को मिलेगी जिनकी निउक्ति 25 अगस 2010 से पहले हुई और तब से लेकर अब तक सेवा में हो प्रदेश शरकार ने NCT यानी राष्ट्रेय अध्यापक्त सिक्षा मित्रों के लिए TET के अनिवारिता से छूट की अनुमती मागी थी इसी पर NCT ने तीन पन्नों का जवाब दिया जिससे दो बाते साफ है एक ये कि NCT ने छूट दे दी है लेकिन इसमें कई पेच है 25 अगस 2010 के बाद नुक्त होने वालों के लिए TET पास करना अनिवारिय होगा जरसल इलाहबाद हाई कोट ने अपने फैसले में कहा था कि सिक्षा मित्रों को ध्यापक नहीं माना जा सकता ये सुएक्षा से काम करने वाले समविदा कर्मी है बस यही पेच है कि NCT ने छूट दी है अदालत सिक्षा मित्रों को समविदा कर्मी मान रही है वैसे भी सिक्षा मित्रों की सिवाएं हर साल 11 महीने के बाद समाप्त होनी थी फिर नए सत्र में नई न्युक्ति यानि निन समयोजन को रद्द कर दिया गया था यह समयोजन 12 सितंबर को रद्द किया गया था विरल पॉंट समाचार प्लस और रुक करते हैं बिहार का जहां विधान सवा के तीसरे चरण के लिए मतदान चल रहा है वहीं स्वी बीच बख्तिया पूर पोलिंग बूथ पर एक बंदर ने जम कर आतंक मचाया यहां इस बंदर ने चार लोगों को जख्मी कर दिया आपको बता दें कि पोलिंग बूथ बेहद हाई प्रोफाइल है चुनाव आईक के और से इस पोलिंग बूथ को मौडल पोलिंग बूथ खोशित किया गया है हाला कि यहां फर्स्टेट तक के कोई रजाम नजर नहीं आए तो यह है का मौडल पोलिंग बूथ बंदर के काटनी से एक के बादे कई महिला और कई लोग यहां पर जख्मी हो गए और जो वहां मौजूद लोग थे वो किसी तरह अपनी जान बचाते हुए कतार में के माल करने के लिए पहुँचे थे हला कि कुछ लोग डर के मारे यहां से चले भी गए तो इस तस्वीरे जो आप देख रहे हैं एक वुज़र्द महिला जो वोट देने के लिए पहुची थी यहां पर इस पोलिंग बूथ ने बंदर ने हमला करके महिला को बुरी तरह जखनी कर दिया इसके लावा और भी बाकी तीन लोग के जिने बंदरों ने यहां पर जखनी कर दिया बात फिर विदेश चला गया मामले में चानवीन हुई तो पत्नी के यहां पर आँखे खुली की खुली रह गई रिष्टों का आप कहां कोई मतलब रह गया है मौव से आई जरा इस खबर को सुझी जहां पती की जाल साजी और सरकारी सिस्टम की मिली भगत से एक पत्नी को उसी के पती ने रिष्टे में बेहन बना दिया और पत्नी को छोड़ भाग गया विदेश जहां यह पूरा मामला समझने में पेचीदा जरूर लगेगा लेकिन अगर इन्हें गौर से सुना जाए तो पूरी की पूरी साजिश साफ हो जाएगी यह घटना थाना मदुभन के माफी कोठिया गाउं की है जहां शमीम की शादी हुई थी और वही पर शमीम ने अपने ससुर को फर्जी रूप से अपना बिता बनाकर सरकारी सिस्टम को अपनी इस पूरी चाल में बिलाया और फर्जी पास्पोर्ट बनवाकर विदेश फरार हो गया अब एबाद उसकी पत्नी को तब पता चली जब उसने विदेश से लोटकर दूसरी शादी कर ली और कुछ समय बाद फिर विदेश चला गया जब छानमीन हुई तो पता चला कि वो तो अपनी पत्नी के ही पता का पता देकर पास्पोर्ट बनवा चुका था पत्नी नियाय की गुहार लगाती हुई अब दरदर फटक रही है साथ अब सरकारी सिस्टम को भी कोश रही है जसने की उसके रिष्टे को ही पदल दिया यह सबाना बेगम जो है यह समी महमद की पत्नी है अब लड़के कासली पिता और छोटा भाई बहू को इंसाफ दलाने के लिए थाने के चक्कर काट रहे जहां फिलहाल इंसाफ की कोई आस नहीं दिखाई दे रही पूरा परिवार परिशान है और यही सोच रहा है कि बेटे ने इतना बड़ा धोका आखिर कैसे ने दिया रवीद्र सैनी मउ समाचार प्लस और मेरट में अभरण का बेहत अजीबो गरीब मामला सामने आया बीवती खुद ही अपने घर वापस लोटाई मेरट में अपराधिक खटनाएं आम बात हो गई है यहां अपराधियों पर खाकी का कोई खौफ नहीं आए देन अपराधियी अपने मन्सूबों को अंजाम देते हैं और आसानी से पोलिस को धोका देकर फरार हो जाते हैं लेकिन मेरट के थाना इन चौली के गंगा नगर में अजीबो गरीब मामला सामने आया जहां लड़की के अपहरण की सूचना से हरकंप मच गया अपहरण की सूचना पूरे जिले में आग की तरह फैल गई जिसके बाद पूलिस प्रशाशन के भी होश होड़ गए अपहरण की सूचना के बाद पूलिस अदिकारी आनन फानन में मौके पर पहुच गए युगती को तलाशने के लिए चेकिंग अभ्यान चलाया गया लेकिन इस पूरे मामले में उस समय नया मोर सापने आ गया जब लड़की खुद ही अपने खर वापस आ गई लड़की के वापस घर पहुचने के बाद घरवालों ने किसी भी तरह की कारवाई से इंकार कर दिया दरसल ये खटना उस वक्त खटी जब युवती अपनी मा के साथ हॉस्पिटल में भड़ती अपने परचित से बिलने जा रही थी कि तब ही अचानक एक कार और एक आटो एक साथ आये बताया जा रहा है कि युवती कार से उतर कर खुद ही आटो में बैट गई थी अपहरण की आशंका से डरी युवती की मा ने अपने खर पर फोन कर युवती की किटनाप होने की जानकारी दी तो परिजनों ने आनद फानन में पुलिस को पूरे मामले से अवगत कराया इस पूरे नाटकी ये मामले में भले ही पुलिस ने राहत की सांस ली हो लेकिन अब भी पुलिस विभाग सच खंगाले में जुटी हुई है जिसके लिए अब परिजनों से पूचताच कर युवती के लापता होने की जानकारी हासिल की जा रही है अब्दुलकादर मेरट समाचार प्लस और इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है सर्वोच अदालत यानि सुप्रीम कोट ने पटाखों पर प्रतिबंध लगाने से इंकार कर दिया है एक याचिका दाखल की गए ती जिसमें पटाखों पर रोक लगाने की मांग की गए थी लेकिन सुप्रीम कोट ने इससे इंकार कर दिया है यानि कि अब पटाखों पर रोक नहीं लगेगी जो याचिका दाखिल की गई थी पटाखों पर रोक लगाने से संबंदित उसी याचिका को ही सुप्रीम कोर्ट में खारिज कर दिया है तीन नवजात बच्चों के नाम पर याचिका यहाँ पर दाखिकी गई थी और जागरुता के लिए यहाँ पर विग्याप लगाए गए थी तो फिलहाल यह याचिका खारिज हो गए सुप्रीम कोर्ट में यानि की पटाखे आतिश वाजियों पर क्रतिबंधिन नहीं कानपूर में एक ऐसा मामना सामने आया है जहाँ पुलिस सुप्रीम कोर्ट के आधिशों की अभेलिना करती नजर आ रही है पुलिस पिछले नौ दिन से एक नाबालिक रेप पिडिता का मुकदमा तक दर्ज नहीं कर रही और अब पिडिता और उसके परिजन पुलिस थाने के चक्कर लगा लगा कर ठख चुके हैं कानपूर की कलंक कत्हा नाबालिक के साथ हो गया रेप लेकिन पुलिस ने नहीं दर्ज किया केस कानपूर के नौबस्ता थाने के सिम्रा गाउं की रहने वाली 12 साल की एक मासूम बच्ची के साथ उसके महले में रहने वाले युवक ने मौका पाकर बच्ची को दबोचते हुए उसके साथ रेप जैसी संगीन और खेनोनी वारदात को जबरन अज्जाम देडाना ग्रेप के बाद बेहोश पड़ी बच्ची जब अपने घर में ही पहुची तो उसके परिजन उसकी तलाश में निकले तब कही जाकर परिवार वालों को अपनी बच्ची बेहोश हालत में जंगल में मिली परिजन परिवार जब बच्ची के साथ पुलिस के पास अपनी फर्याद लेकर पहुचा तो पुलिस नहारूपी के खिलाफ को पत्दमा तरज ना करते हैं नौ दिन बीच जाने के बाद भी पेड़ित पच्ची का मेडिकल तक नहीं कराया है पुलिस का कार रवाई की तो कोई कार रवाई सुन नहीं रही आई आँ अपने पुलिस कार रवाई कर रही हैं एक के बाद एक वारदात को अपराधी अज्जाम देकर फरार हो जाते हैं और एक कानपूर पुलिस है जिसे रेब की वारदात दिख्ती तक नहीं ऐसे में सवाल उटा है कि कानपूर की ये कलंक कथा आखेर कार कब तक जारी रही निरजवस्ती कानपूर समचार प्लस तमाम सरकारी कोशिश और सख्त कानूं के बाद भी हमारी बच्ची और बहुबेजियों के साथ बलादकार की घटनाएं नहीं रुक रही है जिसकी एक और बांगी देखने को मिले घाजयआबाद में जहां दो दरिंदों नेक ना वालिक के साथ बंद फैक्टरी में दरिंद्दिकी का ऐसा खैल क्योड़ा की इंसानियत शर्मसार हो गई काटिये बाद में लटकी के साथ बंध फैक्टरी में गैंग रेक किया गया और जिस लटकी के साथ ये बलककार हुआ वो नावालिक होने के साथ साथ मंद बुद्धी थी जिसका फैता उठा कर वैसी दरिंदों ने बने फैक्टरी में इस नावालिक के साथ बलबकार किया इस पूरी बारता तो गाजेवाद के लोनी इलाके की टरौन का सिटी की बंद फैक्टरी में अंजाम दिया गया पहले तो आरोपी लड़की के हाँ पानी पीने के भाने से घुसे फिर मौका देखकर लड़की को बंद फैक्टरी में ले जाकर उसके साथ बलबकार किया गैक्रेप के सिकार हुए लड़की जब अपने घर पहुंची तो उसनल आपने साथ घटी घटना का चिक्ष परवार के साथ सतह के साथ किया जिसके बाद फीरिक परवार के शिकायट कर पलिस ने माम्दा दस करता हुए दोनों औरोपियों को ग्रफ़ तार कर लिया पुलिस की गिरफ्त में आने के बाद आरूपी भी अपना गुना कबूल रहे हैं और पुलिस की तफ्दीस के बाद बता रहे हैं कि उन्होंने किस तरीके से इस बारदात को अंजाम दिया नावालिक और मंदबुति के साथ हुए बलतकार के बाद सबाल उठा है कि तमाम जन्जागरण और तमाम यूजरों के बाद भी हमारे प्रेस की जगर जन्मी सुरच्छित क्यों नहीं है क्यों हर रोज हमारी बहु बेटियों के साथ भी ये दर्मिकी कर रहे हैं कामयाब हुजाते हैं सवाल लंबे वक्त से पुछा जा रहा है लेकिन हकीकर ना आज भी हमारी बच्ची, बहें, मा और बेटियों के साथ होने वाली एक जोन विवारता रुकने का नाम नहीं ले रही है संजागरीज, समाचर प्लस, गाजियवाद तो इस गुलेटिंग में फिरार इतने हैं लेकिन ब्रेक के लिए रही है